Smart Care Dam Block ये एक अत्यादुनिक नेनो टेक्नोलोजी से बनाया हुआ प्रोडेक्ट है इसके छोटे छोटे पार्टिकल्स दीवारों के छोटे छोटे छेद में समा जाते हैं और नमी को दीवारों के बाहर आने से रोकते हैं ये इतना असरतार है कि उस तरफ से आने वाले पानी को चार बार प्रेशर तक रोकता है हम जानते हैं कि ऐसे ट्रीक्मेंट के लिए प्रोडेक्ट का लचीला होना बहुत ही माइने रखता है और डेम ब्लोग बस वही है इसमें मिले हुए पॉलिमर्स वाटरप्रूफ कोटिंग को बहतरीन लचीलापन देते हैं और आपको लंबे समय तक ऐसे भद्दे दावों से छुटी इतना ही नहीं ये ब्रीदेबल भी है इसलिए केवल वाश्प को दीवार से बाहर आने देता है पानी को नहीं ये बना बनाया प्रोड़क्ट है जिसे बस पानी में मिलाए और प्लास्टर पर लगा दे नो तोड़ फोड नो जंजट और सूखने में भी ज़्यादा वक नहीं लेता इसलिए प्रॉबलम फटाफट सॉल्ट ये है एशिन पेंज का नया स्मार्ट केर डैम ब्लॉग है ये है भीत्री दिवारों की नमी के लिए परफेक्ट सॉलुशन है इसको इस्तिमाल करने का तरीका बहुत ही आसान है सबसे पहले नमी के सोर्स का पता लगाए ये सोर्स कई तरह के हो सकते हैं जैसे खराब प्लंबिंग, ट्रेनेजेज, जमीन से उठती हुई नमी, बाथरूम के टाइल से या फिर बाहरी दिवारों से जो भी कारण हो उसे सबसे पहले पूरी तरह से ठीक करें शुरुआत में जगे को नाप लें, ताकि जितने प्रोड़क्ट की आवशक्ता है उसका अंदाजा लक्स में दीवारों पर लगा हुआ पुराना पेंट और पी ओपी को पूरी तरह से निकाल दें और प्लास्टर तक पहुँचें यदि प्लास्टर पुराना हो गया हो तो उसे दुबारा से लगाएं और उसे तीन दिन तक सूखने दें उसके बाद जगे को अच्छी तरह से साफ कर लें डैम ब्लोक एक सिंगल पैक प्रड़क्ट है इसके एक भाग को एक भाग पानी में मिलाएं और प्राइमर के तौर पर ब्रश से लगाएं और चार गंटे तक सूखने दें डैम ब्लोक के तीन भाग को एक भाग पानी में मिलाएं और उसे पुट्टी जितना गाड़ा होने तक मिलाते रहें और उसे पुट्टी चुरी से दीवारों पर लगा दें ये प्लास्टर पर आसानी से जुड़ जाता है और ऐसी परत बनाता है जो दीवारों से पानी को बाहर आने नहीं देता ध्यान रखें कि एक कोट में एक किलो प्रोड़क्ट सिर्फ पंदरा स्कॉयर फिट की जगा में लगाएं डैम ब्लोग को प्रभावी जगह के आसपास दो फीट तक लगाएं और उसे चार घंटे तक सूखने दें और सूखने के बाद ऐसे ही दूसरा कोट लगाएं अब आपका घर एकदम पर्फेक्ट अब आपका घर एकदम पर्फेक्ट आप निम्न बातों का विशेश रूप से ध्यान रखें बहतरी नतीजे के लिए लीकेज के सोर्स को बंद करें डैम ब्लोग को सीमेंट वाले सर्फेस पर ही इस्तेमाल करें ना कि पी ओ पी पर डैम ब्लोग पाउडर को पानी में मिलाएं ना कि पानी को पाउडर उतना ही मिश्रन बनाएं जो दो घंटे के अंदर इस्तेमाल हो सके